हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। और आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं
इनकम टैक्स की सेक्शन 43B क्लोज एच के बारे में।
दोस्तों, फाइनेंशियल ईयर 2023-24 ऑलमोस्ट अब क्लोज पे है, क्योंकि हम लास्ट दो महीने बचे हुए हैं और इन दो महीने के दौरान हमें काफ़ी सारे हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अंदर ऐसे काम करने हैं जो हमें इकतीस मार्च से पहले करने होंगे। और आज के टाइम के अंदर बिजनेसमैन हो चाहे वो अकाउंटेंट हो, एक ही वायरल मैसेज जा रहा है एमएसएमई को लेके, माइक्रो और स्मॉल भी आपको अपने सप्लायर्स को 15 दिन या 45 दिन के अंदर भुगतान करना होगा, अदरवाइज आपके जो भी एक्सपेंसेस होंगे वो डिसअलाउ हो जाएंगे और आपके इनकम के अंदर ऐड कर दिए जाएंगे और आपको इनकम टैक्स है जो 30% अलग से पे करना पड़ सकता है अगर आपका एज ए टैक्स स्लैब के अगर क्रॉस करता है तो। तो आज एज ए अकाउंटेंट व्यू के देखे जाए तो काफ़ी सारे अकाउंटेंट लोगों के मन में ये काफ़ी सारे छोटे छोटे सवाल हैं जो कि हालांकि 43BH के ऊपर काफ़ी सारे यूट्यूब पे वीडियो और काफ़ी सारे ट्यूटोरियल आ चुके हैं, लेकिन जो छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं, जो छोटे-छोटे बेसिक बातें हैं जो कि अकाउंटेंट लोगों के माइंड में अभी तक क्लियर हो नहीं रही है भी एमएसएमई में क्या है, कौन सा एक्सपेंसेस डिसअलाउ होगा, डिसअलाउ होगा तो क्या हमें वो एंट्री डिलीट करनी पड़ेगी, डिसअलाउ का मतलब क्या है, जीएसटी का क्या इफेक्ट पड़ेगा, बिजनेस पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो इन सभी जानकारियों के लिए आज हमारे स्टूडियो के अंदर आए हैं सर सीए पारस बांठिया जी, जो कि रायसेनगर से ही बिलोंग करते हैं। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। और वीडियो की शुरुआत करें उससे पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन भी है, अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वीडियो अगर आपको नॉलेजेबल लगे और पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को अकाउंटेंट लोगों के साथ शेयर भी जरूर करें कि आगे भी आपको इस चैनल पर इसी टाइप की नई नई वीडियो और भी लगातार मिलती रहेगी। तो सर सबसे पहला सवाल यही आपसे भी, जो
इनकम टैक्स की सेक्शन 43B,
ये शॉर्ट शब्दों में बता दीजिए कब से एप्लीकेबल है और इसकी डेफिनेशन क्या है।
सर, जो आपका इनकम टैक्स की धारा तिरालीस बी एच है उसके तहत कि अगर आप किसी व्यापारी की पेमेंट जो MSME Act के तहत माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइज की कैटेगरी में फॉल कर रहा है उसका भुगतान आप 45 दिन या 15 दिन के भीतर नहीं करते हैं तो वो अमाउंट आपकी एज ए इनकम के रूप में ट्रीट किया जाएगा इनकम टैक्स पर्पज से। अब अपने ये कहें कि लागू कब से है, तो सर ये कानून 1 अप्रैल 2023 से भारत में लागू हो चुका है, जिसकी पहली रिटर्न 1 अप्रैल 2024 से जानी स्टार्ट होगी।
जी, तो हम कह सकते हैं भी जो हमारा 43BH का जो एक्ट है वो अभी प्रेजेंट टाइम के अंदर एप्लीकेबल है। हालांकि इसका जो नोटिफिकेशन स्टार्टिंग में आ चुका था, ये वायरल मैसेज स्टार्टिंग से ही है, लेकिन काफ़ी सारे अकाउंटेंट लोगों ने और बिजनेस लोग मेन लोगों ने इस पर ध्यान नहीं दिया। अब मार्च एंड क्लोज पे है तो इसका ये मैसेज सबसे ज़्यादा वायरल हो रहा है। तो सर अब दो फैक्टर यहाँ पे आ रहे हैं भी, आपका जो एमएसएमई है स्मॉल में और माइक्रो में, जिसके अंदर दो बिजनेसमैन कवर हो रहे हैं, एक तो सर्विस का है और एक आपका आ रहा है मैन्युफैक्चरर का।
जी। जी।
तो दोनों की क्या कंडीशन है, स्मॉल की क्या कंडीशन है, क्या उसका क्राइटेरिया है, और जो माइक्रो में है उसका क्या क्राइटेरिया है?
सर, जो आपका स्मॉल और माइक्रो इंटरप्राइजेज है उसके क्राइटेरिया के लिए जो MSME Act 2006 है उसके अंदर क्राइटेरिया दिया गया है। अगर हम माइक्रो एंटरप्राइज की डेफिनेशन को देखते हैं तो उसमें ये कहा गया है कि यदि किसी व्यापारी का टर्नओवर 10 करोड़ रुपए सालाना है और जो उसका प्लांट मशीनरी और इक्विपमेंट में जो इन्वेस्टमेंट है वो एक करोड़ रुपए तक है तो उसको as a micro enterprise consider किया जाएगा। और यही अगर आपका जो टर्नओवर है 50 करोड़ रुपए और जो प्लांट मशीनरी और इक्विपमेंट में जो इन्वेस्टमेंट है वो 10 करोड़ रुपए तक है तो उसको as a small enterprise treat किया जाएगा। ये जो अपने को चेक करना है लिमिट कि वो माइक्रो है या स्मॉल एंटरप्राइज है, ये सिर्फ और सिर्फ तब चेक करना है जब आपका सप्लायर या तो मैन्युफैक्चरिंग कर रहा हो किसी गुड्स की या वो आपको एज ए सर्विस कोई चीज़ प्रोवाइड कर रहा हो।
ठीक है, तो सर अब बात आती है भी एक तो हमारा सर्विस प्रोवाइडर और एक मैन्युफैक्चरर, अब इसके साथ में तीसरा बिजनेस आता है ट्रेडर्स का।
जी।
अब क्या जो ट्रेडर्स का बिजनेस है, यानी कि वो न तो कोई गुड्स को सर्विस दे रहा है, न किसी से सर्विस ले रहे हैं और न ही वो मैन्युफैक्चरिंग करता है, वो केवल प्रोडक्ट पर खरीदता है और प्रोडक्ट को वो सेल करता है, यानी कि केवल उसका ट्रेडिंग करता है।
जी। जी।
क्या वो ऐसा बिजनेस भी इसी एक्ट के अंदर एप्लीकेबल है?
आ, सर, जो आपने कहा कि ट्रेडर की बात करें तो सर अगर आपका सप्लायर एक ट्रेडर है तो आपको 43BH की जो है धारा है वो पर्टिकुलर उस व्यक्ति के लिए जो ट्रेडर है उसके लिए आपको ध्यान में रखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जो ट्रेडर है उसको माइक्रो स्मॉल इंटरप्राइज के रूप में रिकॉग्नाइज नहीं किया जाता है।
तो ऐसी स्थिति के अंदर एक क्वेश्चन सर ये भी बनता है, मान लीजिए मैं एज ए ट्रेडर्स बिजनेसमैन हूँ और आप मैन्युफैक्चरर हो और मैं आपसे कोई मान लीजिए ये मैंने आपसे ये पेन ही परचेज कर लिया, ठीक है, आप इसको मैन्युफैक्चरिंग आप करते हो, मैंने इसको ट्रेडिंग बेस के लिए परचेज किया है, तो क्या ऐसी स्थिति के अंदर आप MSME के अंदर भी रजिस्टर्ड हो लेकिन मैं ट्रेडर्स हूँ, तो ऐसी स्थिति के अंदर क्या मेरी ये लाइबिलिटी बनती है भी मैंने जो आपसे ये पेन परचेज किया है इसकी जो वैल्यू बनती है इसकी आपको मैं जो पेमेंट है वो पंद्रह दिन या फोर्टी फाइव डेज़ इसके अंदर करूँ तो क्या होगा, ना करूँ तो क्या होगा?
जी। जी। सर, जैसे आपने अभी एग्जांपल लिया, मैं अगर मैन्युफैक्चरर हूँ और आप एज ए ट्रेडर हैं तो सर आपने जब आप मुझसे माल ख़रीदेंगे तो ये आपकी लाइबिलिटी रहेगी कि आप पंद्रह दिन या पैंतालीस दिन जो भी कंडीशन है उसके तहत आप उस अमाउंट का भुगतान करें जो कि आपने इस पेन को ख़रीदने के लिए अब जो भी इनवॉइस रेज हुआ है उसका। और यदि इसी में मैं आपको एक पॉइंट और ऐड करूँगा सर कि यही अगर मैं मान लीजिए मैं ट्रेडर होता और आप भी एज ए ट्रेडर हैं, आपने मुझसे कोई माल ख़रीदा है तो उसके लिए आपको तिरालीस बी एच का ध्यान रखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो ट्रांजैक्शन है वो ट्रेडर के से ट्रेडर के बीच में हो रहा है, ना कि मैन्युफैक्चरर से ट्रेडर के साथ।
तो इसके लिए बिजनेसमैन को ये बात भी ध्यान में रखनी होगी भी जो भी वो प्रोडक्ट परचेज कर रहे हैं वो अपने सप्लायर से, तो एक बार ये ज़रूर कंफर्म कर लें भी उस चीज़ की वो जो मैन्युफैक् प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग वो खुद कर रहा है या वो भी आगे किसी और पार्टी से परचेज करके आपको दे रहा है। अगर वो खुद मैन्युफैक्चर कर रहे हैं तो उसका जो आपने पैसा देना है वो पैंतालीस दिन के अंदर आपको उसका भुगतान है जो करना पड़ेगा। अगर एग्रीमेंट है तो, अगर आपके पास एग्रीमेंट नहीं है तो इसकी पेमेंट आपको पंद्रह दिन के अंदर करनी पड़ेगी। तो सर आपके लिए एक अलग से क्वेश्चन ये है भी अब मान लीजिए कहते हैं भी अगर पैंतालीस दिन के अंदर हम पेमेंट नहीं करते तो वो आपका एक्सपेंसेस है जो डिसअलाउ माना जाएगा। अब वो डिसअलाउ किस कंडीशन के अंदर माना जाएगा? भी एक्सपेंसेस हम देखते हैं भी अकाउंटेंट दो तरीके से देखते हैं भी, एक तो डायरेक्ट एक्सपेंसेस जो कि हमारी परचेज मानी जाती है और एक इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस जो हमारे सारे एक्सपेंसेस है जो हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर बुक करते हैं। भी अगर हम उसकी पेमेंट नहीं करते, मान लीजिए मैंने कोई एक्स ऑफिस एक्सपेंसेस के लिए मान लीजिए मैंने कोई दो हज़ार रुपये का कोई खर्चा कर दिया, उसकी पेमेंट मैं ड्यूरिंग द ईयर यानी कि तेईस चौबीस के दौरान अगर मैं नहीं कर पाता हूँ मैं, तो क्या मेरे को वो ऑफिस एक्सपेंसेस की जो मैंने दो हज़ार रुपये की एंट्री बुक्स में करी है उस एंट्री को मेरे को डिलीट करना पड़ेगा या मेरी बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अंदर वो एंट्री रहेगी?
सर जो आपका अभी क्वेश्चन आपने किया है, हम इसको दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं। पहला तो क्वेश्चन ये कि आ, किस प्रकार के खर्चे डिसअलाउ होंगे। तो सर इसके लिए मैं दर्शकों को बताना चाहूँगा कि सर आपका किसी भी प्रकार का खर्चा है, चाहे वो डायरेक्ट नेचर में है, इनडायरेक्ट में है, परचेज है या किसी और प्रकार का किसी भी प्रकार का कोई खर्चा है, अगर अपने उसका भुगतान पंद्रह दिन या पैंतालीस दिन के भीतर नहीं करते हैं तो वो आपकी जो इनकम टैक्स रिटर्न है या जो आपकी टैक्स ऑडिट होगी उसके अंदर वो रिपोर्ट किया जाएगा। सर जो आपका सेकंड क्वेश्चन है उसके रिगार्डिंग मैं ये बताना चाहूँगा कि अपने को अकाउंटिंग के अंदर किसी भी प्रकार का कोई चेंज करने की आवश्यकता नहीं है। अकाउंटिंग जैसे अभी तक अपने कर रहे हैं, चाहे वो आपका कैश बेसिस है या मर्केंटाइल बेसिस है, वो एज इट इज़ कंटिन्यू करेगा। आपको किसी भी प्रकार की एंट्री को डिलीट करना या किसी एक्स्ट्रा एंट्री को डालने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी इसके लिए।
ठीक है, तो सर आपके कहने का मतलब ये हो गया भी जो हमारी बुक्स ऑफ जो अकाउंट्स के अंदर जो हमने एंट्री कर रखी है, चाहे वो परचेज किया है चाहे वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर है, अब इस लोग इस चीज़ की टेंशन आपको नहीं है, आपने एंट्री कर दी। अब आपकी ये टैक्स ऑडिट के दौरान जब आपकी ऑडिट होगी तो सीए सर आपकी ये बुक्स जब चेक करेंगे तो वहाँ पर ये ऑटोमेटिक एजिंग वाइज आपका ये डाटा फिल्टर किया जाएगा भी आपने इस एक्सपेंसेस की एंट्री मतलब जो भुगतान है वो पैंतालीस दिन के अंदर कर दिया था या नहीं किया। अगर नहीं किया तो अब इसकी जो रिपोर्टिंग है ये अपनी टैक्स ऑडिट रिपोर्ट के अंदर इसकी रिपोर्टिंग करेंगी भी आपका ये जो एक्सपेंसेस है वो डिसअलाउड मेरे द्वारा किया जाता है और इसके ऊपर आपको अलग से इनकम टैक्स है जो पे करना पड़ेगा, यानी कि वो आपका प्रॉफिट के अंदर ऐड होता जाएगा। तो सर अगर 45 दिन के अंदर भुगतान नहीं करते हैं, अगर मान लीजिए इसकी नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर के दौरान अगर इसका पेमेंट करी जाती है तो क्या होगा ऐसी स्थिति अंदर? क्या जो हमने ऑलरेडी जो टैक्स पे कर दिया उसका हमें रिफंड मिलेगा या आगे वाले जो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर का जो हमारा टैक्स बनेगा उसमें कम होगा?
सर, अगर आप अपने सप्लायर की पेमेंट पंद्रह दिन या पैंतालीस दिन के भीतर नहीं करते हैं तो जो भी अमाउंट आपकी डिसअलाउ होगी करंट फाइनेंशियल ईयर के रिगार्डिंग, सर उसका एडजस्टमेंट आपको जब भी आप भविष्य में भुगतान करेंगे उस साल में मिलेगा। उससे आपकी जो इस साल की रिटर्न है उस पर किसी प्रकार का इम्पैक्ट नहीं आएगा। इस साल के अगर अंदर अगर आपने किसी प्रकार का कोई टैक्स आपने पे कर दिया है उस इनकम के रिगार्डिंग, तो उसका रिफंड भविष्य में नहीं मिलेगा, बल्कि जिस साल आप उसकी पेमेंट करेंगे उस साल जो आपका प्रॉफिट है उसके अंदर से उस अमाउंट को घटा दिया जाएगा और उसका एडजस्टमेंट उस पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में किया जाएगा।
तो हम सीधा सीधा कह सकते हैं भी जो हमने ऑलरेडी जो टैक्स पे कर दिया है उसका हमें कोई रिफंड नहीं मिलेगा, इसका treatment next financial year income tax के दौरान इसका देखा जाएगा। तो सर इसके अंदर एक क्वेश्चन और ये भी आता है भी काफ़ी सारे जो सप्लायर्स है और जो बायर्स के बीच में इस बात का भी डिस्प्यूट चलता रहता है भी सप्लायर्स ने कोई एक्सपायरी प्रोडक्ट भेज दिया हो या कोई डैमेज गुड्स भेज दिया हो, लेकिन वो प्रोडक्ट है जो बायर्स के द्वारा नहीं बिक रहा है और उसकी पेमेंट है जो रोकी जा रही है सप्लायर्स के लिए, तो ऐसी स्थिति के अंदर क्या वो एक्ट है जो एप्लीकेबल होगा? क्योंकि वो प्रोडक्ट सेल बेसिस मतलब सेल के लिए तो भेजा था लेकिन वो सेल के लिए एलिजिबल नहीं है, वो प्रोडक्ट है जो बेकार हो चुका है, एक्सपायर हो चुका है, डैमेज हो चुका है, कोई भी रीजन हो उसका है, उसकी वजह से बायर्स ने अपने सप्लायर्स की पेमेंट है जो रोक के रखी हुई है, पैंतालीस दिन के अंदर वो पेमेंट है जो नहीं कर पा रहा है डिस्प्यूट की वजह से, तो क्या ऐसी स्थिति के अंदर भी ये 43BH है जो लागू होता है?
सर, इस चीज़ के लिए अगर आपने जिस सप्लायर से आपने माल ख़रीदा है, अगर उसने किसी प्रकार का गलत मटेरियल आपको भेज दिया है तो उसकी आपको रिटर्न में शिकायत अगर आप अपने सप्लायर को करते हैं विद इन फिफ्टीन डेज, पंद्रह दिन के भीतर भीतर अगर आप उसकी कंप्लेन रिटर्न के अंदर अपने सप्लायर को कर देते हैं तो सर वो पीरियड जो डिस्प्यूटेड पीरियड रहा, यानी जहाँ जिस तारीख से आपने वो उस अमाउंट की कंप्लेन की है और जिस तारीख को उसका रेजोल्यूशन आपको आपके सप्लायर ने दिया है, तब तक का पीरियड इस पंद्रह दिन से हटा दिया जाएगा। यानी डिस्प्यूटेड पीरियड के लिए आप उसकी पेमेंट रोक सकते हैं, बशर्ते आपने रिटर्न में उसकी कंप्लेन की हो।
ठीक है, तो यानी कि रिटर्न का मतलब हो गया भी आपको लग गया भी आपका ये प्रोडक्ट है ये सेल करने के लायक नहीं है, आप अपने सप्लायर्स को आपने इस चीज़ का इंटीमेशन दे दिया भी आपका प्रोडक्ट बेकार है तो आप इसको सुधार कर लीजिए, या तो हमें इसका प्रोडक्ट है जो रिप्लेस कर दीजिए या आप इसका कुछ ना कुछ आप अलग से कुछ ट्रीट करिए, राइट सर। अगर वो इस दौरान अगर कोई पीरियड टाइम रहता है तो वो आपका इसके अंदर फॉल नहीं होगा।
नहीं कर
अब सबसे बड़ा एक व्यापारी लोगों के मन में ये भी रहता है भी वो अपने सप्लायर्स को सर तब तक पेमेंट नहीं कर पाते जब तक उसका जो जीएसटी का जो अमाउंट है वो बायर्स के ऑन जीएसटी के पोर्टल पे टू ए टू बी के अंदर वो रिफ्लेक्ट करना स्टार्ट नहीं कर देता, तब तक बायर्स अपने सप्लायर्स को इस चीज़ की पेमेंट नहीं करता है। हालांकि वो उसकी टैक्सेबल वैल्यू की पेमेंट कर देता है पर वो जीएसटी के अमाउंट को रोक के रखता है। तो क्या ऐसी स्थिति के अंदर भी वो 43BH के अंदर जीएसटी के अमाउंट रोक सकता है या उसकी पूरी पेमेंट करनी पड़ेगी?
सर अगर हम पंद्रह दिन और पैंतालीस दिन का जो कंसेप्ट है उसको देखते हैं तो इसमें जीएसटी के रिगार्डिंग किसी भी प्रकार की क्लैरिटी नहीं दी गई है, लेकिन जो कानून है उसको अगर अपने अक्षर पढ़ते हैं, वर्ड टू वर्ड अगर उसको स्टडी करेंगे तो सर उसके अंदर सिर्फ एक ही बात निकलती है कि चाहे आप उसको आप जीएसटी का अमाउंट बोल के रोकें, चाहे आप किसी भी वजह से उसका पेमेंट रोक रहे हैं other than dispute, written dispute जो आपने किया है, तो सर वो अमाउंट आपको पंद्रह दिन या पैंतालीस दिन के भीतर भीतर आपको करना पड़ेगा। अगर नहीं करेंगे तो वो आपकी इनकम ट्रीट कर लिया जाएगा सरकार के द्वारा।
ठीक है, तो सर इसके अंदर जो जीएसटी की अमाउंट जो बायर्स के द्वारा रोकी जाती थी अब वो इस एक्ट के अंदर फॉल नहीं करेगी। अब एक इंपॉर्टेंट और लास्ट क्वेश्चन सर यही है आपका, आई होप कि आप जो हमारे क्वेश्चंस थे आप इस क्वेश्चन से सेटिस्फाई भी होंगे और आपकी जो क्वेरी है वो क्लियर भी हो रही होगी। अगर इसके बावजूद भी अगर आपकी कोई क्वेरी बचती है तो आप हमें कमेंट कीजिए, हम डेफिनेटली उसका जवाब आपको देंगे। अब सर एक क्वेश्चन ये आता है कि मान लीजिए हमने किसी सप्लायर से एक लाख रुपये का हमने कोई गुड्स परचेज किया, उसके ऊपर जीएसटी लग गया अठारह परसेंट का, यानी कि अठारह हज़ार रुपये का जीएसटी लग गया, टोटल वैल्यू बन गई एक लाख अठारह हज़ार रुपये की, और अब हम उसकी पेमेंट 45 डेज़ के अंदर नहीं कर पाते हैं, तो क्या हमारा जो एक्सपेंसेस है वो एक लाख डिसअलाउड होगा या जीएसटी समेत एक लाख अठारह हज़ार है वो हमारी इनकम के अंदर इंक्लूड होगा?
सर जो आपने अभी एग्जांपल लिया है एक लाख अठारह हज़ार रुपये का, तो सर मैं बताना चाहूँगा कि इसके अंदर आपका टोटल अमाउंट इंक्लूडिंग जीएसटी ही आपका डिसअलाउ होगा अगर आप पेमेंट नहीं करते हैं। यानी जितने इस अगर मान लीजिए इसी के अंदर अगर आपने एक लाख अठारह हज़ार में से अगर आप पचास हज़ार पेमेंट कर देते तो आपका सिर्फ और सिर्फ अड़सठ हज़ार रुपये का जो बैलेंस फिगर बचा है वो डिसअलाउ किया जाएगा।
यानी कि हम कह सकते हैं सर मान लीजिए हमारा बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अंदर नेट प्रॉफिट आ रहा है आठ लाख रुपए का, अगर हम इसकी एक लाख अठारह हज़ार रुपये की पेमेंट मान लीजिए हम नहीं कर पाते हैं तो ये एक लाख अठारह हज़ार रुपये हमारा आठ लाख के अंदर इंक्लूड होगा।
जी सर, आपका जो ये आठ लाख की इनकम वैसे है और एक लाख अठारह हज़ार रुपये की जो आपने पेमेंट नहीं की है, तो सर आपकी टोटल इनकम उस साल के लिए सरकार के द्वारा नौ लाख अठारह हज़ार रुपये कंसिडर की जाएगी।
तो बहुत बहुत धन्यवाद सर। आई होप कि आपके सारे क्वेश्चन क्लियर हो गए होंगे। आपका डाउट है तो आप हमें के अंदर जरूर लिख दीजिए, हम डेफिनेटली उसका जवाब देने की कोशिश करें। अगर आपका जवाब कमेंट में देने के लायक रहेगा हम कमेंट करेंगे, अदरवाइज उसके ऊपर आपका एक सेपरेट वीडियो भी बनाया जाएगा। तो सर आज की जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी से रिलेटेड आपके और भी नए नए अपडेट वीडियो इस चैनल पर आपको देखने को मिलेंगे। और वीडियो पसंद आए, नॉलेजेबल लगे तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी जरूर कर देना।